सो हे गाइस, अगर आप भी फिटनेस इन्फ्लुएंसर बनना चाहते हैं, बॉडी बिल्डिंग करना चाहते हैं, फिजिक मॉडल बनना चाहते हैं, या फिर आप किसी एक्टर या मॉडल से प्रभावित होकर Six Pack Abs बनाना चाहते हैं, कोई यूट्यूब चैनल ओपन करना चाहते हैं जिसमें six pack abs की ज़रूरत है, अगर वो फिटनेस से रिलेटेड है, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि सिक्स एब्स का मिथ क्या है। क्या सिर्फ एक्सरसाइज करने से six pack abs बनते हैं, क्या सिर्फ diet लेने से बनते हैं, क्या फिर वर्कआउट रूटीन से बनते हैं, और सिक्स पैक बनाने के बाद या उससे पहले क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, इस वीडियो में हम पूरा क्लियर करने वाले हैं। और जो महत्वपूर्ण जानकारी आपके सिक्स पैक बाहर निकाल के ही छोड़ेगी, आई प्रॉमिस टू you. तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं सिक्स पैक बनाने के लिए आपको मेल्स में six pack abs बनाने के लिए आपको अपना फैट परसेंटेज जो है वो टेन परसेंट से नीचे लाना पड़ेगा। टेन परसेंट में जब आप एंटर करेंगे तो आपके six pack abs विजिबल हो जाएंगे और जैसे ही आप डाउन करते जाएंगे नाइन एट सेवन आपके six pack abs बाहर आना शुरू हो जाएंगे। तो सबसे पहले मैं बता दूं, मेल्स के लिए तो आपको टेन परसेंट से नीचे आना पड़ेगा और जो फीमेल्स हैं हमारी उनको फोर्टीन परसेंट से नीचे आना पड़ेगा six pack abs बनाने के लिए। हालांकि ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, six pack abs बनाने के लिए आपको diet बहुत अच्छी करनी पड़ेगी। diet के कुछ रूल्स मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप diet में क्या कर सकते हैं, वर्कआउट में भी मैं आपको बता दूंगा क्या कर सकते हैं, जिससे कि six pack abs बनाने में बहुत ज़्यादा आपकी हेल्थ हो जाएगी। और मैं एक बहुत ही बड़ा मिथ कंफर्म करने वाला हूं इस वीडियो में डाइजेशन को लेके, क्योंकि आप six pack abs बनाएं और आपका डाइजेशन ख़राब ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो सबसे पहले हम इस वीडियो में बात करेंगे जब आप अपना टेन परसेंट पे फैट लेके कैसे आएंगे। पहली बात मैं आपको ये क्लियर करके बता दूं, आपको जंक फूड खाना अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा नमक, तेल, मिर्च मसाले खाना अच्छा लगता है, आपको चटपटा खाना बहुत अच्छा लगता है, आप जंक फूड आपके फेवरेट्स हैं, तो आप फिर आपको ये अपना सपना ड्रॉप करना पड़ेगा, क्योंकि ये बिल्कुल सच है कि six pack abs बनाने के लिए आपको बहुत अच्छी diet मेंटेन करनी होगी, जिसमें कि कोई भी जंक फूड नहीं होगा, मैदा नहीं होगी, ऑयल नहीं होगा, बहुत ज़्यादा नमक नहीं होना चाहिए। उसके बाद तेल का बिल्कुल भी सेवन आपको नहीं करना, ये चीज़ें भूल जानी है, लाइक शुगर आपको भूल जाना है बिल्कुल भी। सेवन जब आप बंद कर देंगे तब आप टेन परसेंट लेवल पे आ पाएंगे। फ़र्क नहीं पड़ता आप फैटी हैं, जब आप diet मेंटेन करते हैं तो आपका फैट जो है वो बहुत जल्दी रिड्यूस होने लगता है। आप क्या क्या ले सकते हैं उसके बारे में मैं आपको चार्ट दे दूंगा या फिर वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। दूसरी जो सबसे महत्वपूर्ण आपको जानकारी देने वाला हूँ, इसके एक्सरसाइज रूटीन में जो युवा सबसे बड़ी गलती करते हैं या फिर जो हमारे मेल फीमेल्स हैं वो सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं, वो ये है कि जिम में वो सिर्फ एक दिन six pack abs मारते हैं या फिर दो दिन six pack abs मारते हैं, लाइक सैटरडे या फिर मंडे को। तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप एब्स बनाना चाहते हैं तो आपको हर रोज़ कम से कम 25 मिनट एब्स की एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। इसका बेनिफिट क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि आप सबने देखा होगा कि six pack abs जब आप एक दिन मारते हैं हफ्ते में तो आपका डाइजेशन ख़राब हो जाना बहुत आम बात होती है। वो सिर्फ इसलिए होती है क्योंकि आप क्या करते हैं, हफ्ते में सिर्फ एक बार six pack abs मारते हैं, वो भी दबा के मारते हैं, तो इस वजह से आपका डाइजेशन ख़राब हो जाएगा। सबसे पहले इन टेक्निक से आपको बाहर आना पड़ेगा। आपको हर रोज़ 25 से 30 मिनट six pack abs का वर्कआउट करना है और जब आपकी मसल ट्रेन हो जाएंगी उतना लोड पे करने के लिए तो आपका डाइजेशन भी ठीक रहेगा। उसके बाद आप सबसे पहले मेक श्योर रहिए, जब भी आप six pack abs बनाना चाहते हैं या फिर जिम शुरुआत भी करना चाहते हैं तो आपको हार्ट का लेवल बहुत ज़्यादा मेंटेन होना चाहिए, क्योंकि इस हार्ट अटैक आने की प्रॉब्लम्स बहुत होती है। या फिर six pack abs चाहिए या फिर बॉडी चाहिए, उसको वर्कआउट तो बहुत अच्छे लेवल का करना होगा, तो अपने हार्ट या डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। दूसरी चीज़ मैं बताना चाहूँगा, जब आप रोज़ six pack abs करेंगे तो आपका पेट मेंटेन हो जाएगा उतना लोड झेलने के लिए, जिससे कि आपका डाइजेशन नहीं ख़राब होगा। और अगर फिर भी आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है तो लिव 52 की टैबलेट या फिर सिरप आप यूज़ कर सकते हैं हर शाम को, जो आपके डाइजेशन को मेंटेन करे रहेगी। क्योंकि इसमें सबसे बड़ी चीज़ तो ये है कि जो आप प्रोटीन लेने वाले हैं, प्रोटीन की मात्रा सबसे ज़्यादा होने वाली है आपकी बॉडी में। जो आप नेचुरल रिसोर्सेज दालें खाने वाले हैं, स्प्राउट्स जो आप बना के खाने वाले हैं, उसको पचाने के लिए पेट में बहुत अच्छा डाइजेशन सिस्टम होना चाहिए। और अभी तो गर्मी है, जैसा कि आप देख रहे हो मुझे भी पसीना आ रहा है, तो अभी तो गर्मी है तो डाइजेशन अच्छा करने के लिए आप लिव 52 ले सकते हो। एब्स बनाने के लिए आप वर्कआउट रोज़ करिए। diet का मैं आपको बता दूं तो diet में, एब्स की diet में रोटियां भी कम करनी है, घर पे बनी हुई बहुत तेल की सब्ज़ी भी नहीं खानी है। मॉर्निंग में ज़्यादा से ज़्यादा स्प्राउट खाएं और स्प्राउट में मूंग की दाल और चने का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें। राजमे की सब्ज़ी खाएं जिसमें बहुत अच्छा प्रोटीन होता है, और आलू का आपको बहुत ज़्यादा सेवन नहीं करना है। उसके बाद आप पीनट बटर ले सकते हैं और आपको 4 मील बनानी पड़ेंगी। एक तो सुबह जब आप उठते हैं मॉर्निंग में स्प्राउट लीजिए, उसके बाद आप ग्यारह बारह बजे जब आपको भूख लगती है तब आप दलिया खा सकते हैं, ओट्स खा सकते हैं। जिम जाने से पहले आपको पीनट बटर लेना है जो कि ब्रेड पे, रोटी पे लगा के आप खा सकते हैं, 2-3 आप अपनी भूख के अनुसार। उसके बाद शाम को आप अंडे लीजिए जिम के बाद, और अगर आप प्रोटीन नहीं ले रहे हैं तो आपको प्रोटीन लेना पड़ेगा, जो भी आप बेस्ट प्रोटीन चाहते हैं, क्योंकि बॉडी, ये जो वीडियो है वो स्पॉन्सर नहीं है, तो जो आपको बेस्ट प्रोटीन लगता है और आप चाहते हैं कि मैं बेस्ट प्रोटीन्स पे वीडियो बना के आपको दूँ, ढूंढ के दूँ, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, जिसमें मैं प्रोटीन्स पे भी आपको बता दूंगा। और ये diet बहुत ही ज़्यादा सिंपल थी, आप चाहें तो मैं बहुत अच्छी ब्रीफ diet वीडियो आपको इस चैनल पे दे सकता हूँ। तो ऐसे ही अपनी हेल्थ के सॉफ्टवेयर को डेली अपडेट करने के लिए आप मेरे चैनल Rishabh Singh IMA को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हर सुबह 9:30 बजे आपकी हेल्थ का सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया जाएगा हमारी तरफ से। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद, और हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।